नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारी इस विशेष प्रस्तुति में। मैं हूं Preeti Singh. आज से विश्व प्रसिद्ध भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा शुरू हो रही है। ओडिशा के पुरी में भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा का आयोजन हर साल आषाढ़ माह में शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि से होता है। भगवान जगन्नाथ आषाढ़ शुक्ल द्वितीया से दशमी तिथि तक जन सामान्य के बीच रहते हैं, यानी आम जनता को, लोगों को अपने दर्शन देते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि, जैसे मैंने आपको बताया, विशाल रथ यात्रा निकाली जाती है, जिससे जुड़ी जो तमाम लाइव तस्वीरें हैं वो भी हम आपको दिखाएंगे। किस तरह की तैयारियां इसे लेकर हैं, किस तरह का एक तरह से आयोजन होता है, क्या मान्यताएं हैं, क्या इतिहास है, सभी पक्षों पर नजर डालेंगे। और इस रथ यात्रा में भगवान जगन्नाथ, बहन सुभद्रा और भाई बलभद्र संग साल में एक बार प्रसिद्ध गुंडिचा माता के मंदिर में जाते हैं। इस पवित्र रथ यात्रा में भगवान जगन्नाथ अपनी बहन और भाई संग पूरे नगर का भ्रमण करते हैं और हर बार भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा बहुत ही दुर्लभ संयोग के साथ होती है और भव्य आयोजन 10 दिनों तक चलता है। कहते हैं कि रथ यात्रा के दर्शन मात्र से 1000 यज्ञों का पुण्य फल मिल जाता है। क्या है इससे जुड़ी मान्यताएं, इस साल क्या है दुर्लभ संयोग और इससे जुड़ा इतिहास, हम करेंगे सभी पहलुओं पर बातचीत। और हमारे साथ जुड़े हैं दो खास मेहमान। हमारे साथ है Prof. Ram Raj Upadhyaya, जो कि Paurohitya विभाग से हैं, Shri Lal Bahadur Shastri राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय। बहुत बहुत स्वागत है Prof. Ramraj जी आपका। इसके अलावा एक और खास मेहमान Prof. Shiv Shankar Mishra हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, आधुनिक विद्या संकाय से जुड़े हुए हैं, Shri Lal Bahadur Shastri राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है Prof. Shiv Shankar Mishra जी। जगन्नाथपुरी रथ यात्रा को लेकर बड़ी संख्या में जो श्रद्धालु हैं वो पुरी में मौजूद हैं। सिर्फ देश ही नहीं, दुनिया भर से लाखों की संख्या में भक्त रथ यात्रा में शामिल होने के लिए पुरी में मौजूद हैं। और आपको बता दें कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, प्रधानमंत्री Narendra Modi, Lok Sabha अध्यक्ष Om Birla, गृह मंत्री अमित शाह समेत तमाम शख्सियतों ने देशवासियों को भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा के अवसर पर शुभकामनाएं दी हैं और सभी के स्वस्थ जीवन और समृद्धि की कामना की है। अलग-अलग हिस्सों में, ओडिशा की पुरी में तो रथ यात्रा का आयोजन हो ही रहा है, अलग-अलग हिस्सों में भी श्रद्धालु अपनी श्रद्धा के अनुसार जो रथ यात्रा है उसका आयोजन करते हैं और रथ यात्रा निकालते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने एक्स पर लोगों को बधाई दी है और कहा है कि भगवान जगन्नाथ की विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा के अवसर पर मैं सभी देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं देती हूं। आज देश दुनिया के अनगिनत जो जगन्नाथ प्रेमी हैं, रथ पर विराजमान तीनों भक्त स्वरूपों के दर्शन के लिए उत्साहपूर्वक प्रतीक्षा कर रहे हैं और इस महापर्व के अवसर पर महाप्रभु श्री जगन्नाथ से मैं सभी के सुख, शांति और समृद्धि के लिए प्रार्थना करती हूँ। जय जगन्नाथ। तो तमाम जो ट्वीट हैं, जो माफ कीजिएगा, तमाम जो एक्स के जरिए शुभकामनाएं और बधाई दी गई हैं वो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आज जगन्नाथपुरी में रथ यात्रा के आयोजन में शामिल भी होंगी। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने भी बधाई दी है। कहा है उन्होंने कि my greetings on the auspicious occasion of Rath Yatra. The Sri Jagannath Rath Yatra holds deep historical and cultural significance rooted in ancient Indian traditions, reflecting devotion, unity, and rich heritage. As we celebrate this sacred occasion, may the divine journey of Lord Jagannath bring us health, happiness, and spiritual fulfillment. इसके अलावा प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी शुभकामनाएं दी हैं और उन्होंने कहा है, greetings on the start of the sacred Rath Yatra. We bow to Mahaprabhu Jagannath and pray that his blessings constantly remain upon us. साथ ही Lok Sabha अध्यक्ष Om Birla ने कहा है, जय जगन्नाथ। भगवान जगन्नाथ जी के रथ यात्रा महोत्सव की आप सभी को शुभकामनाएं। ये दिन सभी के जीवन में अनंत खुशियां और उल्लास लेकर आए। प्रभु जगन्नाथ जी के आशीर्वाद से देश नई ऊंचाइयों को प्राप्त करे, यही प्रार्थना है। साथ ही गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है, जय जगन्नाथ। हर वर्ष की भांति महाप्रभु की रथ यात्रा के पुण्य अवसर पर आज अहमदाबाद स्थित श्री जगन्नाथ मंदिर की मंगला आरती में उपस्थित होने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। मंगला आरती में आकर हमेशा एक असीम शांति और नई ऊर्जा की अनुभूति होती है। महाप्रभु से सभी के कल्याण की कामना करता हूं। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने बधाई दी है पवित्र रथ यात्रा का शुभारंभ, इस पर बधाई, और उन्होंने एक वीडियो भी साझा किया है बधाई देते हुए और कहा है कि महाप्रभु जगन्नाथ को हम नमन करते हैं, प्रार्थना करते हैं कि उनका आशीर्वाद हम सब पर सदैव बना रहे।
जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ। भगवान जगन्नाथ जनता जनार्दन को दर्शन देने के लिए नगर भ्रमण करने के लिए जा रहे हैं। भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा देश के कई भागों में बहुत ही श्रद्धा और उल्लासपूर्वक देशवासी मनाते हैं। बहुत कम लोगों को पता होगा, अंग्रेजी भाषा में एक शब्द है जगरनॉट, और उसका मतलब होता है ऐसा भव्य रथ जिसे कोई रोक नहीं सकता। और इस जगरनॉट का डिक्शनरी मीनिंग में भी ये पाया जाता है कि जगन्नाथ के रथ के साथ में से ही ये शब्द का उद्भव हुआ है। और इसलिए हम समझ सकते हैं कि दुनिया ने भी जगन्नाथ इस यात्रा को अपने अपने तरीके से किस प्रकार से महात्म्य स्वीकार किया है।
जगन्नाथ जी भगवान गरीबों के देवता है और उनका पूरा पूजन अर्चन कार्यभार गरीब तबके के लोगों के साथ एक आत्मीयता का नाता जोड़ने वाला है। भगवान जगन्नाथ के महाप्रसाद से सदियों से कितने ही गरीबों को भोजन मिलता रहा। इसी भावना के साथ आज देश जन सेवा ही प्रभु सेवा की सांस्कृतिक सोच से आगे बढ़ रहा है। पुरी जैसे तीर्थ, जगन्नाथ मंदिर जैसे पवित्र स्थान इसके केंद्र रहे। मैं सभी देशवासियों को शुभकामनाएं देता हूं और भगवान जगन्नाथ जी के श्री चरणों में प्रणाम भी करता हूं।
वहीं आज सुबह गृह मंत्री अमित शाह ने अहमदाबाद के जगन्नाथ पुरी मंदिर वो पहुंचे। वहां वो भगवान जगन्नाथ की मंगल आरती में शामिल हुए। तो ये तस्वीरें आज सुबह की हैं। अहमदाबाद के जगन्नाथ मंदिर गृह मंत्री अमित शाह पहुंचे और उन्होंने मंगला आरती में वहां पर शिरकत की है। जैसा हम जानते हैं कि जगन्नाथपुरी, उड़ीसा के पुरी में तो लाखों की संख्या में देश और दुनिया से श्रद्धालु पहुंचते ही हैं। पूरे देश में अलग-अलग जगह भगवान जगन्नाथ की पूजा अर्चना आज की जाती है। तमाम जगह रथ यात्रा भी निकाली जाती है। गृह मंत्री अमित शाह अहमदाबाद में जगन्नाथ मंदिर पहुंचे और उन्होंने मंगला आरती की। तो रथ यात्रा को लेकर तैयारियां पूरी हैं। अलग-अलग रिचुअल्स, जो मान्यताएं भी हैं, परंपराएं भी हैं, वो जुड़ी हुई हैं। किस तरह से रथ यात्रा की तैयारी होती है, कैसे रथ यात्रा निकाली जाती है, इस बार क्या दुर्लभ संयोग है। अब आप सीधी तस्वीरें पूरी से देख पा रहे हैं रथ यात्रा को लेकर जो तैयारियां हो रही हैं। दो खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे। प्रोफेसर शिवशंकर जी, सीधी तस्वीरें अब हम लगातार दिखाएंगे रथ यात्रा को लेकर जो तैयारी हो रही है। सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि माना ये जा रहा है कि इस बार एक दुर्लभ संयोग है। कई लोग ये कह रहे हैं कि करीब तिरपन साल बाद ये संयोग बन रहा है। थोड़ा सा हमें रथ यात्रा को लेकर बताएं कि इस साल क्या अलग है और क्या खास है।
सभी को रथ यात्रा महोत्सव की अनंत मंगल कामनाएं। बहुत ही उत्तम मुहूर्त है यह। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत की यह जो धरती है, वैसे ही संपूर्ण भारत की धरती अत्यंत प्रशस्त भूमि है। उसमें भी जो पुरी है वह मोक्ष नगरी के रूप में प्रसिद्ध है। एक संस्कृत में श्लोक आता है, अयोध्या मथुरा माया काशी कांची अवंतिका पुरी द्वारावती चैव सप्तैता मोक्षदायिकाः। ये मोक्षदायिनी नगरी है पुरी।
और मोक्षदायिनी इसीलिए है क्योंकि भगवान जगन्नाथ जी का यहाँ उत्तम <clears throat> महोत्सव आयोजित हो जाता है, होता है हर वर्ष। भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा होती है और भगवान जगन्नाथ परमात्मा स्वयं जो है अपने भक्तों के समीप आते हैं, भक्तों के पास आकर उनका कल्याण करते हैं। यह रथ यात्रा का बहुत विस्तृत इतिहास है। सतयुग से यह रथ यात्रा की परंपरा चली आ रही है, ऐसा शास्त्रों में वर्णन है। स्कंद पुराण आदि बहुत सारे शास्त्रों में, पद्म पुराण में, स्कंद पुराण में वर्णन है कि रथ यात्रा का महोत्सव बहुत प्राचीन है और भगवान परमात्मा स्वयं जो है लोगों के बीच में, भक्तों के बीच में, अपने श्रद्धालुओं के बीच में आकर के उनका मंगलमय जीवन करते हैं, उनका कल्याण करते हैं। यह जो वर्ष है, इस साल जो भगवान की रथ यात्रा का महोत्सव है, यह ज्योतिष के शास्त्र की दृष्टि से, ग्रह नक्षत्रों की दृष्टि से यह अत्यंत उत्तम मुहूर्त है। इस अवसर पर भगवान के दर्शन से समस्त जीवों का, समस्त मनुष्यों का अत्यंत कल्याण होने वाला है। इसीलिए संपूर्ण दुनिया से लोग भगवान जगन्नाथ का दर्शन करने के लिए जगन्नाथपुरी में पधार रहे हैं। न केवल देश से अपितु विदेशों में भी जो लोग भी भारतीय संस्कृति को मानने वाले हैं, हिंदू परंपरा पर विश्वास रखने वाले हैं, संपूर्ण दुनिया से लोग पुरी में पधार करके भगवान जगन्नाथ का दर्शन कर रहे हैं। तो इस दृष्टि से आज का यह रथ यात्रा का महोत्सव अत्यंत मंगलकारी है, अत्यंत पुण्यकारी है। जैसा कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी कहा कि भगवान गरीबों के देवता हैं। गरीबों के देवता का अर्थ है जन सामान्य के देवता हैं, सभी जन सामान्य लोग। इसीलिए संसार के जितने भी देवी देवता हैं सबके अलग अलग नाम हैं, लेकिन भगवान जगन्नाथ एक ऐसा नाम है जो जगतनाथ, संपूर्ण संसार के स्वामी हैं, संपूर्ण संसार के मालिक हैं।
जी।
ऐसे भगवान जगन्नाथ की यह रथ यात्रा का महोत्सव आज बड़े ही धूमधाम से संपूर्ण विश्व में, विशेषकर जो उनकी नगरी है पुरी में आयोजित हो रही है और संपूर्ण देश से लोग पधार रहे हैं और इस अवसर पर भगवान जगन्नाथ की कृपा प्राप्त करने के लिए पुरी में आ रहे हैं। तो यह एक अत्यंत उत्तम मंगलमय मुहूर्त है।
जी।
सभी को भगवान जगन्नाथ की, जो लोग पुरी नहीं पहुंच पा रहे हैं उन्हें अपने घर से ही भगवान जगन्नाथ की सीधा लाइव प्रसारण देखना चाहिए भगवान जगन्नाथ की इस रथ यात्रा महोत्सव का, क्योंकि यह अत्यंत मंगल मुहूर्त है।
जी। जी।
इसका दर्शन करके हम निश्चित रूप से आत्मकल्याण के भागी बनेंगे।
बिल्कुल। पुरी जहाँ करीब करीब दो लाख की आबादी है, वो लाखों की संख्या में वहाँ श्रद्धालु उमड़ते हैं और इतना भव्य आयोजन होता है। प्रोफेसर रामराज जी, ये कहा जाता है, ये हम सब जानते हैं कि सुख हो दुख हो हम भगवान के दर्शन करने मंदिर जाते हैं, लेकिन ये एक ऐसा मौका है जब खुद भगवान बाहर आकर भक्तों को दर्शन देते हैं। क्या मान्यता है इससे जुड़ी हुई, क्यों आते हैं भगवान बाहर और दर्शन देते हैं लोगों को?
अति उत्तम।
यह एक ऐसी परंपरा है जो अपने आप में बेमिसाल है। मतलब इस प्रकार का उदाहरण आपको दूसरे जगह नहीं मिलेगा। भगवान जगन्नाथ स्वामी समस्त जगत के कल्याण के लिए हैं और इस संदर्भ में एक कथा आती है कि एक ऐसा उनका सेवक है जो नित्य भगवान का दर्शन करता है, लेकिन एक बार उसकी शारीरिक स्थिति ऐसी हो जाती है कि वह भगवान के दर्शन करने में अपने को समर्थ नहीं पाता है। ऐसी स्थिति में उसको लगता है कि आज प्रभु का मैं दर्शन नहीं कर पाऊंगा और वह बड़ा चिंतित है और मन में अशांति है उसके कि मैं प्रभु का दर्शन कैसे करूं। भगवान जगन्नाथ कहते हैं कि आज मेरा वह भक्त जो दर्शन करने नहीं आ पा रहा है, आज उसका दर्शन करने मैं स्वयं चलूंगा। माधव दास नाम है उसका। और उस भक्त को दर्शन देने के लिए भगवान स्वयं अपने मंदिर से निकल करके उसके यहाँ जाते हैं, उसको अपने अंक में लेते हैं, गोद में लेते हैं और उसके सर को सहलाते हैं, उसको अभय प्रदान करते हैं और कहते हैं कि संसार के समस्त प्राणी जिनकी श्रद्धा भावना हमारे में है, वो जहाँ है वहाँ से भी दर्शन कर सकते हैं। और आज के दिन अर्थात आषाढ़ शुक्ल द्वितीया तिथि, क्योंकि नारद पुराण में ये वर्णन आता है कि आषाढ़स्य सिते मासे पुष्य नक्षत्र संयुते, तो आज वह दिन है कि आषाढ़ मास है, शुक्ल पक्ष है और पुष्य नक्षत्र है और रविवार है। तो एक तरीके से रवि पुष्य योग बन रहा है, सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। और आज का दिन इतना महत्वपूर्ण हो गया है कि कई वर्षों के बाद ये युति मिली है। हालांकि स्कंद पुराण कहता है कि भाई आषाढ़ शुक्ल द्वितीया को यदि पुष्य नक्षत्र न हो तो भी रथ यात्रा में भाग लेने वाले, दर्शन करने वाले जितने भी लोग हैं, सभी लोगों को परम आनंद की प्राप्ति होती है और उनके संकट दूर हो जाते हैं। तो इसलिए आज भगवान ने स्वयं अपनी परंपरा को तोड़ते हुए, क्योंकि समस्त प्रतिष्ठा का यह स्वरूप है कि जहां भगवान की मूर्ति स्थापित की जाती है उसके बाद भगवान की मूर्ति इधर उधर नहीं होती, लेकिन भगवान वहां से निकल करके अपने भक्तों के कल्याण करने के लिए, और केवल भक्तों के लिए नहीं अपितु समस्त जीव चराचर जितने हैं सब लोगों को दर्शन देने के लिए भगवान ने स्वयं रथ यात्रा का यह स्वरूप स्थापित किया है और ये जगत के कल्याण के लिए है। इसलिए आज के दिन जो भगवान के इस स्वरूप का दर्शन करता है उसके समस्त संकट दूर होते हैं। सनातन धर्म में इस प्रकार की वैदिक परंपरा बतलाती है और निश्चित ही आज जगन्नाथपुरी में तो रथ यात्रा निकल ही रही है, लेकिन जहां-जहां अन्य जगहों पर भी, हमारे यहाँ काशी में अन्य जगहों पर भी, सब जगहों पे लोग जहां-जहां भगवान के भक्त हैं और रथ यात्रा निकालते हैं अपने अपनी स्थिति के हिसाब से, और भगवान का दर्शन सब लोग करते हैं, लोग आनंदित होते हैं, आह्लादित होते हैं। इसलिए आज का दिन अत्यंत पवित्र और पुण्य दिन है और भगवान जगन्नाथ और सुभद्रा जी और बलराम जी भगवान सबके दर्शन का जो अनंत सौभाग्य लोगों को प्राप्त होता है वह समस्त मंगल को देने वाला है, कल्याण को देने वाला है।
बिल्कुल। प्रोफेसर शिवशंकर जी, मैं चाहूंगी थोड़ा आप बताएं, शाम के वक्त रथ यात्रा होगी, उसके पहले क्या-क्या होता है, क्या-क्या रिचुअल्स हैं जो निभाए जाते हैं?
यह जो रथ यात्रा का पर्व है यह एक बड़ा बड़ी लंबी परंपरा है। मतलब आषाढ़ शुक्ल पक्ष की द्वितीया के पहले ये जो कार्यक्रम है भगवान के रथ के निर्माण की जो प्रक्रिया है वो अक्षय तृतीया, वैशाख शुक्ल पक्ष की अक्षय तृतीया से भगवान के रथ के निर्माण की प्रक्रिया आरंभ होती है। रथ का जो उसके लिए भगवान का एक महावन है, उस वन से लकड़ी लाई जाती है और उसका पूजा अर्चना होती है लकड़ी की, फिर उससे रथ का निर्माण आरंभ होता है। वह वैशाख शुक्ल की तृतीया से उस रथ का निर्माण करते हैं। आज तक, मतलब कल जो दिन था, कल तक जो है उस रथ की पूरे निर्माण की प्रक्रिया होती है और उस रथ के निर्माण की प्रक्रिया के बाद रथ का पूजन होता है। भगवान के तीनों तीन तरह के रथ हैं। एक रथ है जिसमें सुभद्रा जी और सुदर्शन जो भगवान के आयुध हैं, सुदर्शन जी को बैठाया जाता है और वह सुभद्रा जी बैठती हैं एक रथ पर, जिस रथ का नाम है दर्पदलन। और दूसरा रथ है जिसमें बलदेव जी बैठते हैं, श्री बलदेव जी। बलदेव जी के रथ का नाम है तालध्वज। और इसके बाद जो महाप्रभु जगन्नाथ जी का जो रथ है, जिसे नंदी घोष रथ के नाम से जानते हैं, तो ये रथ की पहले पूजा अर्चना की जाती है। विधिवत रथ की पूजा अर्चना करने के बाद <clears throat> सभी तीर्थ पुरोहितों के द्वारा भगवान को उसमें बिठाया जाता है रथ में। और रथ में बिठाने के बाद सबसे पहले बलभद्र जी का रथ होता है, बीच में सुभद्रा जी का रथ, और फिर इसके बाद भगवान जगन्नाथ जी के रथ की में भगवान की स्थापना करके और रथ यात्रा निकाली जाती है। क्योंकि यह जो रथ यात्रा है इसमें भगवान जगन्नाथ जी की नगर भ्रमण के माध्यम से अपने यह एक सांकेतिक है, प्रतीकात्मक है, क्योंकि परमात्मा स्वयं जन समान जन सामान्य के बीच, अपने भक्तों के बीच उपस्थित होते हैं, यह देखने के लिए कि संसार का सब कैसा चल रहा है। क्योंकि हमारे जितने भी वैष्णव धाम हैं, कहते हैं कि जो हमारे चार धाम हैं, पुरी पूरब में पुरी, पश्चिम में द्वारका और उत्तर में बदरिकाश्रम और दक्षिण में जो रामेश्वर धाम है। ऐसी हमारे शास्त्रों में प्रसंग प्राप्त होता है कि भगवान स्वयं जो है, जो भगवान विष्णु हैं, वो बदरिकाश्रम में स्नान करते थे, द्वारका में जा कर के वो श्रृंगार करते थे और पुरी में आकर के वो भोजन प्राप्त करते थे। क्योंकि पुरी एक ऐसा स्थान है, भगवान जगन्नाथ पुरी का एक ऐसा धाम है जहाँ सभी लोगों के तृप्ति के लिए भोजन की व्यवस्था है। जो वहाँ का आनंद बाजार है, जहाँ भगवान का भोग बनता है, उसमें भगवान स्वयं आकर के भोजन ग्रहण करते थे और फिर विश्राम करते थे रामेश्वर धाम में। तो यह जो भगवान के वैष्णो धामों की परंपरा है, उसमें जो पुरी का धाम है, पुरी में जो है रथ यात्रा का महोत्सव है, यह अत्यंत उत्तम महोत्सव माना जाता है। तो इस प्रकार से भगवान के रथों की पहले पूजा अर्चना करने के बाद फिर भगवान के विग्रह को वहाँ स्थापित करके फिर नगर भ्रमण कराने की परंपरा इस रथ यात्रा महोत्सव में होती है।
जी, जैसा आपने बताया तीनों रथों के बारे में भी कि सबसे आगे भगवान बलभद्र, फिर देवी सुभद्रा और फिर भगवान जगन्नाथ का जो रथ है वो निकाला जाएगा। और जैसा हमने आपको बताया कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भी इस यात्रा में शामिल होकर भगवान जगन्नाथ का आज आशीर्वाद लेंगी। पहले दिन जैसे आज बात हो रही है, दोपहर के वक्त तीनों देवी देवताओं को एक एक करके मंदिर से बाहर लाया जाएगा, जैसी जानकारी हमें दोनों प्रोफेसर दे रहे हैं। फिर पुरी के शंकराचार्य रथ की पूजा करेंगे और इसके बाद जगन्नाथ रथ यात्रा से जुड़े सबसे प्रसिद्ध जो रस्म है, जिसे छेरा पहरा कहा जाता है, वो की जाएगी। इसमें उड़ीसा के महाराज गजपति देवी देवताओं और रथों के चारों ओर सोने की झाड़ू से सफाई करेंगे और इस झाड़ू से रथ का मंडप साफ किया जाएगा और फिर उसी झाड़ू से रथ के लिए रास्ता भी साफ होगा। और शाम के वक्त श्रद्धालु भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा को इनके रथों को खींचना शुरू करेंगे और एक तरह से जो रथ यात्रा है वो गुंडिचा मंदिर की ओर प्रस्थान करेगी। प्रोफेसर रामराज, गुंडिचा मंदिर भगवान रथ में सवार होकर क्यों जाते हैं, इसके पीछे मान्यता क्या है?
ये एक कथा है और पौराणिक कथा है। राजा इंद्रद्युम्न की वहाँ बात आती है और वहाँ पे राजा ने ये विचार किया कि भगवान की मूर्ति का निर्माण कराना है और विश्वकर्मा जी वहाँ मूर्ति का निर्माण करते हैं और उनकी पत्नी का नाम है गुंडचा। तो लेकिन निर्माण में ये शर्त है कि कोई भी भगवान का दर्शन तब तक नहीं करेगा जब तक भगवान का पूरा विग्रह निर्मित न हो जाए। भगवान का विग्रह निर्मित हो रहा है, भगवान विश्वकर्मा निर्माण कर रहे हैं, लेकिन एक समय आता है जब उनका जो विग्रह हम देखते हैं उस विग्रह तक निर्माण पहुंचते पहुंचते महारानी वहां पहुंच जाती है। और महारानी जब वहां पहुंच जाती है तो भगवान का विग्रह वहां से अदृश्य हो जाता है। अब इसके बाद एक बहुत बड़ी बातें शुरू हो जाती हैं कि अब तो विग्रह कहाँ गया, कैसे होगा, क्या होगा। तो भगवान ने आकाशवाणी के द्वारा कहा कि किसी को परेशान होने की जरूरत नहीं है, मैं इसी स्वरूप में स्थापित होना चाहता हूं। अर्थात जितना मेरा स्वरूप अभी निर्मित हुआ है इसी स्वरूप में मेरी स्थापना की जाए, और इसीलिए ये सारी घटना घटित हुई है, क्योंकि जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु में, भगवान समस्त जगत के नयन पथगामी हैं, अर्थात उनकी दृष्टि जब लोगों पर पड़ती है या लोगों की दृष्टि जब उन पर पड़ती है तो दर्शन से व्यक्ति का कल्याण होता है। दर्शन से एक नया स्वरूप व्यक्ति को मिलता है, एक नई दृष्टि मिलती है, एक नई दिशा मिलती है। तो वहां पर उस मंदिर में ही वहां जहां निर्माण हुआ उतने तक ही वह कार्य वहां रुक गया। इसीलिए भगवान की यात्रा निकलती है और वहां तक जाती है। कुछ लोग ये कहते हैं कि भाई भगवान आज के दिन निकलते हैं और मौसी के घर जाते हैं, तो मौसी के घर जाते हैं तो उनकी यात्रा वहां आ, बस गुंडिचा मंदिर तक होती है। तो इस प्रकार से आ, बहुत सारी परंपराएं और बहुत सारी कथाएं, कुछ मुख्य कथाएं और कुछ उसके अंदर लघु कथाएं इसमें अंतर्निहित हैं, जुड़ी हुई हैं। और जब इन कथाओं को पढ़ते हैं तो इनका जो आ, निकलता है स्वारस्य या इसका जो आनंद निकलता है, उस आनंद का अनुभव हर जन कर सकता है या हर भक्त कर सकता है, जिससे उसको अपने स्वरूप को सुधारने में, अपने समाज को, देश को, सबको आगे ले जाने में एक नई दृष्टि मिलती है और उसका कल्याण होता है। इसलिए रथ यात्रा में भगवान ये कहते हैं कि आ, एक कथा में आता है कि भगवान ने कहा, भाई मैं यहाँ स्थापित तो हो रहा हूँ, लेकिन मैं अपने धाम, जन्म स्थान, जन्मभूमि मथुरा वृंदावन जरूर जाऊंगा। तो इसलिए ये जाने की भी परंपरा, क्योंकि ये रथ यात्रा आज से शुरू होती है और दस दिन तक चलती है, तो इसलिए ये जो है भगवान को एक बार अपने मंदिर से निकल करके बाहर जा करके अपने जन्मभूमि स्थान तक जाने की परंपरा है। और जो ये कथा है, ये कथा तो ज्येष्ठ पूर्णिमा से चलती है। वहाँ भगवान का दिव्य स्नान होता है और स्नान के बाद भगवान जो है आ, कहते हैं कि बीमार होते हैं, तो भगवान बीमार होते हैं तो इसके लिए भी ये कथा आती है कि चूंकि एक भक्त उनका बीमार है तो भक्त की बीमारी को उन्होंने स्वयं ग्रहण कर लिया। तो उसने कहा कि प्रभु आप तो सब कुछ दूर कर सकते हैं। तो भगवान ने वहां पर बड़ा अच्छा उपदेश दिया है कि देखो अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम। तो कर्म है, जो तुम्हारे कर्म हैं वो तुम्हें भोगने हैं, इसलिए भगवान की कृपा जब होती है तो उसको उसका जो भोग है वह आसानी से व्यक्ति पार कर जाता है, आसानी से वह संकट उसका टल जाता है, उसके लिए कष्ट नहीं होता। और तुम्हारे कष्टों को मैं ले ला, ले रहा हूं और सारे तुम्हारे कष्ट समाप्त हो जाएंगे। तो इस प्रकार से भगवान ने कहते हैं अपने कर्म को सही करो, अपने कर्म पर ध्यान दो। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन में गीता में यही उपदेश है कि कर्म पर अपने ध्यान दीजिए।
जी।
आपका कर्म है भगवत उपासना, अपने आचरण व्यवहार को सही और शुद्ध रखना, और सनातन धर्म में जो परंपराएं स्थापित हैं उन परंपराओं को पालन में लाना, अपने व्यवहार में लाना, जो आपके पूर्वजों के द्वारा किया गया है। ये जगन्नाथ यात्रा केवल आज की यात्रा नहीं बल्कि युग युगांतर की यात्रा है।
बिल्कुल
जैसा अभी आचार्य श्री ने बतलाया कि यह अनेक युगों से चली आ रही एक परंपरा है। इस परंपरा को हमें जीना है, इस परंपरा का हमें पालन करना है और इस परंपरा का हमें आनंद लेना है।
जी
इस जिसका जीता जागता उदाहरण ये रथ यात्रा है।
बिल्कुल
तो अत्यंत आनंद का क्षण है ये।
बिल्कुल।
जी।
बहुत सारी मान्यताएं हैं जो जुड़ी हुई हैं प्रोफेसर शिवशंकर, जैसे अभी प्रोफेसर रामराज ने भी बताया। एक मान्यता ये भी है कि उन्हें ठंडे पानी से नहलाया जाता है भगवान जगन्नाथ को, इसलिए वो बीमार पड़ जाते हैं। और एक मान्यता ये भी है कि ब्रिजवासी उन्हें खुद ब्रिज लेने के लिए आते हैं, इसलिए वो रथ के जरिए सवार होकर ब्रिज जाते हैं। तमाम मान्यताएं हैं जो लोगों में इस समय व्याप्त हैं। थोड़ा मुझे जगन्नाथ स्वरूप के बारे में अगर आप बताएं, भगवान विष्णु का अवतार श्री कृष्ण, उनका जगन्नाथ स्वरूप जिनकी हम बड़ी आंखें देखते हैं, एक अलग स्वरूप, मनमोहक स्वरूप देखते हैं, उस स्वरूप के पीछे क्या मान्यता है?
हाँ, निश्चित रूप से भगवान कि जगन्नाथ का जो विग्रह है महाप्रभु जगन्नाथ स्वामी जी का, तो इसमें जो आचार्य जी ने कथा बताई, तो उस कथा में भगवान नील माधव के रूप में पहले इंद्रद्युम्न और उनकी पत्नी वो प्रार्थना करते हैं भगवान के दर्शन करने के लिए। बहुत अच्छे साधक हैं, उपासक हैं। भगवान उनको स्वप्न में बताते हैं कि मैं नीलाचल पर्वत पर एक गुफा में नील माधव के रूप में विराजमान हूँ और वो जो है क्या कहते हैं, उनको तुम ले आओ उस विग्रह को। तो वो विग्रह जो है वो दूसरे एक सबर आदिवासी जी थे विश्ववसु, उनके अधीन थे, वो पूजा अर्चना करते थे उनके विग्रह की। तो इंद्रद्युम्न ने प्रयत्न करके भगवान नील नील माधव जी के दर्शन करने का प्रयत्न किया और उनको नील माधव को लाने के लिए नीलाचल पर्वत में उन्होंने कहा, भगवान ने कहा उनको कि आप मेरा एक मंदिर का निर्माण कराइए और फिर मुझे वहाँ स्थापित करिए। इंद्रद्युम्न ने एक मंदिर का निर्माण कराया और भगवान को वहाँ स्थापित करने के लिए ले आए। लेकिन नील माधव के जो उपासक थे विश्ववसु, उन्होंने कहा कि भगवान के चले जाने पर वो बड़े दुखी हो गए, बड़े क्लांत हो गए। तो भगवान को लगा कि ये भक्त मेरा बहुत दुखी हो गया है। तो भगवान ने कहा इंद्रद्युम्न से कि मुझे तो अभी जाना पड़ेगा विश्ववसु के पास, और वो विश्ववसु के पास आ जाते हैं। फिर भगवान के मंदिर का निर्माण करा दिया इंद्रद्युम्न ने। अब भगवान का विग्रह नहीं था, तो भगवान ने उन्हें स्वप्न दिया कि एक द्वारका से एक दारू, दारू माने लकड़ी, एक लड़की लकड़ी जो है प्रवाहित होकर के समुद्र में आ रही है और उस लकड़ी से मेरे विग्रह का तो निर्माण निर्माण कराओ। तो वो लकड़ी को ला करके उनके जो इंद्रद्युम्न के और सैनिक थे और जो उनके कार्यकर्ता थे सब उस लकड़ी को ला रहे थे, लेकिन किसी का सामर्थ्य नहीं था कि उस लकड़ी को हिला पाए। तो उनको याद आया इंद्रद्युम्न को कि भगवान के सबसे अच्छे भक्त हैं विश्ववसु। विश्ववसु को बुलाते हैं, वो उस लकड़ी को ले आते हैं और स्थापित लकड़ी में मूर्ति के विग्रह का निर्माण करने के लिए भगवान की योजना आरंभ होती है। लेकिन उसमें कोई जो भी मूर्ति के यंत्र हैं वो कोई काम ही नहीं करते। ऐसा हुआ कि लगता है कि मूर्ति का निर्माण नहीं हो पाएगा, बड़े दुखी थे। तो अचानक जो है एक वृद्ध का रूप धारण करके विश्वकर्मा उपस्थित होते हैं और विश्वकर्मा जी भगवान के <clears throat> विग्रह का निर्माण करते हैं। लेकिन उन्होंने ये शर्त रखी थी कि इस विग्रह के निर्माण के समय कोई मुझे एकांत में एक कक्ष चाहिए और मैं इतने दिनों में कुछ एक अवधि तय कर दी कि इतने दिनों में भगवान के विग्रह का निर्माण करूंगा, मध्य में कोई व्यवधान नहीं करेगा। और उनको एक कक्ष दे दिया गया। भगवान विश्वकर्मा स्वयं ही भगवान के विग्रह का निर्माण कर रहे थे। उसी समय कई दिन होने के बाद रानी को लगा कि जिस कक्ष में भगवान के विग्रह का निर्माण हो रहा है वहाँ से किसी भी तरह की कोई ध्वनि नहीं आ रही है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि जो वृद्ध कारीगर थे, भगवान का निर्माण कर रहे थे, वो दिवंगत हो गए हों और उन्होंने राजा से आग्रह किया, जिद की। राजा को भी लगा कि कहीं ऐसा ना हो, तो उन्होंने दरवाज़ा खोल दिया और दरवाज़ा खोलते ही भगवान का जो अर्धनिर्मित विग्रह था, जिसमें भगवान जगन्नाथ जी के तो हाथों का निर्माण हो गया था और भगवान बलभद्र जी के भी हाथ निर्मित हो गए थे, मुखमंडल निर्मित हो गया था, लेकिन पैरों का निर्माण नहीं हुआ। सुभद्रा जी का तो हाथ पैर दोनों निर्मित नहीं हुआ, लेकिन भगवान के इस विग्रह <clears throat> को देख करके लगा कि अब इस विग्रह को कैसे स्थापित करेंगे। उनको बड़ी दुखी हुई, बड़ी पीड़ा हुई, बड़े उद्विग्न हुए। भगवान ने उनको स्वप्न दिया कि मेरा यह जो विग्रह है, मेरे इसी विग्रह की स्थापना करनी है और इसी विग्रह में ही जन कल्याण होगा, समाज का कल्याण होगा, इसी विग्रह की पूजा होनी चाहिए। तो भगवान का वही विग्रह जो स्वयं विश्वकर्मा जी ने निर्मित किया है, तो स्वयं विश्वकर्मा जो कि सबसे बड़े शिल्पी हैं, उनके द्वारा तो कोई भी रचना अत्यंत उत्तम निर्मित होती है। तो भगवान विश्वकर्मा के द्वारा निर्मित किए गए भगवान जगन्नाथ जी का विग्रह है। इसलिए भगवान जगन्नाथ जी का विग्रह आप देखिए, बहुत आकर्षण है उनके विग्रह में। जैसे ही आप देखते हैं, आपको आप में एक ऐसी भावना आती है कि भगवान के उस सुंदर स्वरूप का दर्शन करते रहे निरंतर।
हम्म,
उनमें एक अलग दिव्यता है, अलग आकर्षण है और अलग तेजस्विता है, ओजस्विता है। तो क्योंकि ये भगवान की इस विग्रह में इतनी ओजस्विता और इतना सौंदर्य इसलिए है कि स्वयं विश्वकर्मा जी ने भगवान के इस विग्रह का निर्माण किया है, इसलिए इस विग्रह की अत्यंत दिव्यता है।
बिल्कुल।
अच्छा, भगवान का जो वस्त्राभूषण है, अलंकार है, वो भी अत्यंत दिव्य होता है। भगवान जगन्नाथ जी के आभूषणों के कारण भी भगवान की जो दिव्यता है और बड़ी-बड़ी जो आँख हैं वो, क्योंकि बड़ी आँख वाले व्यक्ति का सुंदर सौंदर्य स्वयं ही प्रकट होता है। तो भगवान जगन्नाथ जी की जो बड़े-बड़े चक्षु हैं और उनकी जो सुंदर आकृति है वो निश्चित रूप से मनमोहक है और कल्याणकारिणी है।
जी जी। और मैं ये भी समझूंगी, कहा यह भी जाता है कि भगवान जगन्नाथ जब अपने भक्तों का प्रेम देखने आए, जब उन्होंने देखा कि इतनी बड़ी संख्या में भक्त मेरे दर्शन करने के लिए मौजूद हैं, तो भी उनकी आंखें बड़ी हो गई। एक मान्यता ये भी है, इसके बारे में भी मैं आपसे समझूंगी।
निश्चित रूप से,
आपने रथ को ये लेकर बहुत रोचक बातें बताई हैं, क्या मान्यताएं हैं।
निश्चित रूप से।
और आपको बता दें कि जो रथ की लंबाई है, ऊंचाई है, ये हर साल एक समान रहती है और जगन्नाथपुरी को धरती का बैकुंठ कहा गया है। भगवान जगन्नाथ के रथ को नंदी घोष या गरुड़ ध्वज कहा जाता है और इनका रथ लाल और पीले रंग का होता है। जो तमाम तस्वीरें, सीधी लाइव तस्वीरें पुरी से आ रही हैं, वो भी हम लगातार आपको दिखा रहे हैं, किस तरह की तैयारियां, किस तरह की जो रस्में हैं, जो परंपराएं हैं, उन्हें निभाया जा रहा है। और जैसा मैंने आपसे कहा कि पुरी के अगर मैं संख्या, जनसंख्या की बात करूं, पुरी में जो लोग रहते हैं 3 लाख से कुछ कम की आबादी है जो पुरी में रहती है, लेकिन जगन्नाथपुरी रथ यात्रा के दौरान 10 लाख से लेकर 15 लाख श्रद्धालु यहां उमड़ते हैं। इस बार भी एक अनुमान है कि 15 लाख श्रद्धालु देश विदेश से पुरी में जगन्नाथ रथ यात्रा में शामिल होने के लिए पुरी में मौजूद हैं, आएंगे तमाम श्रद्धालु और इनके लिए खास तरह के बंदोबस्त, सही तरह के इंतजाम पुरी में हर साल देखने को हमें मिलते हैं। बड़ी संख्या में श्रद्धालु अभी भी देखे जा सकते हैं, जिनका जमावड़ा, जिनका सैलाब आज पुरी में उमड़ा हुआ है। रथ के बारे में और जानकारी हम आपको दे रहे थे। गरुड़ ध्वज कहा जाता है भगवान जगन्नाथ के रथ को, नंदी घोष भी कहा जाता है। लाल और पीले रंग का ये रथ होता है। हमेशा जो रथ है उसे नीम की लकड़ी से बनाया जाता है। प्रोफेसर साहब, जहां पे भी जानकारी में आपको कोई और जानकारी जोड़नी हो मुझे रोकिएगा। और हर साल बनने वाला जो ये रथ है वो एक समान ऊंचाई का ही बनाया जाता है। भगवान जगन्नाथ का रथ 44 फीट 2 इंच ऊंचा होता है और इस रथ में कुल 16 पहिए होते हैं। रथ यात्रा में भगवान जगन्नाथ का रथ सबसे आखिर में चलता है। सबसे आगे होता है भगवान बलभद्र या कहें भगवान बलराम का रथ। रथ यात्रा में सबसे आगे उनका रथ चलता है। बलराम जी के रथ को ताल ध्वज कहा जाता है और इसकी पहचान लाल और हरे रंग से होती है। भगवान बलभद्र का जो रथ है वो 43 फीट 3 इंच ऊंचा होता है और इनके रथ में कुल 14 पहिए होते हैं। जिस रस्सी से रथ को खींचा जाता है उसे वासुकी कहा जाता है। उस रस्सी का नाम भी है जिसे वासुकी कहा जाता है। वहीं अगर देवी सुभद्रा के रथ की बात करें तो इसे दर्प दलन कहा जाता है, जो काले या नीले रंग का होता है और दोनों रथों के बीच में देवी सुभद्रा का रथ चलता है। दर्प दलन रथ 42 फीट 3 इंच ऊंचा होता है और इस रथ में 12 पहिए होते हैं। जगन्नाथ मंदिर से रथ यात्रा शुरू होकर करीब करीब 3 किलोमीटर की ये दूरी मानी जाती है जो गुंडीचा मंदिर तक है और वहां पहुंचती है। जैसा अभी हमें प्रोफेसर साहब जानकारी भी दे रहे थे कि कई लोग ये मानते हैं कि भगवान मौसी के घर जाते हैं और जिस रस्सी से देवी सुभद्रा का रथ खींचा जाता है उसका नाम स्वर्णा चूड़ा है। प्रोफेसर रामराज, रथ से जुड़ी तो हमने जानकारी दे दी, अपने आप में इनका दर्शन और इन्हें खींचना बहुत सौभाग्य की बात मानी जाती है। कहा यह जाता है कि आपको 1000 यज्ञों का फल प्राप्त होता है और हर भक्त ये चाहता है कि एक बार उसे ये मौका मिले और वो भगवान का जो रथ है उसे खींच पाए। इसे लेकर क्या मान्यता है?
अत्यंत उत्तम आपने कहा, और पुराणों में ये बात लिखी गई है कि भगवान के रथ का जो दर्शन करते, क्योंकि रथ का पूरा स्वरूप, रथ यात्रा का पूरा स्वरूप रथांग के रूप में जाना जाता है। रथ के अंग हैं, तो ये रस्सी क्या है? रथ का अंग है। और इस रस्सी को स्पर्श करना व्यक्ति के भाग्य का प्रतीक माना जाता है। इसलिए एक मान्यता है और इस मान्यता को रथ यात्रा में जो लोग शामिल होते हैं सब लोग इसको अपने मन में धारण करते हैं कि भाई हमें रस्सी को भी एक बार छूना है, आगे पीछे जब भी अवसर मिलता है तो लोग रस्सी को भी छूते हैं और छू करके उसको प्रणाम करते हैं। तो वहाँ पर रज्जु स्पर्श जो है, उस रज्जु स्पर्श से व्यक्ति के संकट दूर होते हैं, ऐसा भी वर्णन मिलता है। लेकिन मुख्य रूप से रथ के उत्सव में भाग लेना, जो जब भगवान की यह रथ यात्रा निकलती है तो जो विग्रह वहां स्थापित है उस विग्रह की यात्रा में भाग लेना, चाहे आप दरस परस मज्जन और पाना, यह कहा गया है कि आप दर्शन करिए या परस स्पर्श करिए, या फिर गंगा जी के संदर्भ में कहा गया आप स्नान करिए या फिर पान करिए। तो उसी प्रकार से यह जो रथ यात्रा है, इस रथ यात्रा में चाहे आप दर्शन में शामिल हो जाइए, चाहे स्पर्शन में शामिल हो जाइए, चाहे उस रथ यात्रा के किसी भी स्वरूप में शामिल हो जाइए, आपका कल्याण सुनिश्चित होगा ऐसा करने से। और भगवान जगन्नाथ प्रसन्न होंगे, क्योंकि वो जगन्नाथ के स्वामी हैं, जगन्नाथ स्वामी। तो जगत का जो नाथ है उसको समस्त जगत की चिंता है, और जगत में केवल मानव ही नहीं, जो भी जीव हैं सभी जीवों के कल्याण की चिंता है, और सबका कल्याण कैसे हो, सबका मंगल कैसे हो। इसलिए भगवान की जो यह यात्रा है वो सनातन धर्म में अपने आप अत्यंत विशिष्टता को संजोए हुए है। इसमें इतने वैशिष्ट्य हैं और इसमें इतने कथा कथाओं का प्रवेश है कि कथाओं के अंतर अंदर कथाएं, अंतर कथाएं, अंतर कथाएं चलती रहती हैं। अब इसमें एक कथा आती है कि भाई भगवान का जब मंदिर निर्माण हो रहा था तो सागर जो है बार बार आकर के वहाँ पर जो है मंदिर निर्माण में विघ्न उपस्थित करते थे। मंदिर करीब छह बार के लगभग जो है मंदिर निर्मित हुआ। पुनः मंदिर सागर का, सागर के आ जाने के कारण पुनः विघ्न में आया। तो वहाँ पर चिंतन करते हैं राजा कि किस प्रकार से यह कार्य सिद्ध होगा। तो वहाँ पर भगवान हनुमान जी को आगे करते हैं और वहाँ हनुमान जी का मंदिर है। तो हनुमान जी का जो मंदिर है वह सागर की ओर मुख करके है। तो पता चला कि उस सागर के दर्शन करने से वहाँ जो है हनुमान जी का जो दर्शन सागर की ओर है, फिर सागर कभी नहीं आए। और ज्वार भाटा कितना हूं आता है, कितना ऊंची ऊंची लहरें आती हैं, लेकिन उसके बाद से कभी भी वह आ, मंदिर में प्रवेश नहीं, बल्कि मंदिर के आ, स्पर्श तक वहां जा करके, तल तक जा करके केवल स्पर्श करके सागर अपने को संतुष्ट मानता है।
बिल्कुल
तो केवल मनुष्य की बात नहीं है, ये जल की बात मैं बता रहा हूं, और मनुष्येतर जितने भी प्राणी हैं उन प्राणियों के लिए भी लोक मंगलकारी है यह रथ यात्रा। और इस रथ यात्रा में जितने भी रथांग हैं, चाहे वो पहिए हैं, रथ हैं, रस्सियां हैं, सभी जितनी भी चीज़ें हैं, सभी का अपना एक महत्व है और सभी के कण कण में भगवान विद्यमान हो जाते हैं, भगवान का वह स्वरूप होता है। इसलिए रथ को खींचने के लिए लोगों की लंबी कतारें लगती हैं, लोग अपना एक सौभाग्य मनाते हैं कि मुझे यह अवसर मिले, मुझे यह अवसर मिले, और जो बड़भागी होते हैं उनको यह अवसर मिलता है। तो यह अपने आप में अत्यंत ही कल्याण को प्रदान करने वाला, मंगल को देने वाला।
जी। और जैसा आप कह रहे हैं कि कण कण में व्याप्त होते हैं, इसीलिए पुरी में हमने देखा है कि लगातार जो श्रद्धालु हैं वो धरती को छूते हुए, उसे अपने मस्तक पर लगाते हुए, उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करते हुए आगे बढ़ते हैं और इसे ही अपना बहुत बड़ा सौभाग्य मानते हैं। रथ यात्रा, रथ को खींचने से जुड़ी कोई और मान्यता अगर आप, या इससे जुड़ा क्या और प्रसाद मिलता है, कहते हैं सारे कष्ट दूर होते हैं, इससे जुड़ी और क्या जानकारी देंगे आप?
मैं एक इस अवसर पर एक बहुत महत्वपूर्ण बात आप लोगों को के समक्ष रखना चाहता हूँ। बहुत प्रसिद्ध कथावाचक हुए हैं डोंगरे जी महाराज।
जी।
डोंगरे जी महाराज ने कहा कि कलयुग में पांच ऐसे प्रत्यक्ष विग्रह हैं जो हमें, जिनका दर्शन करना चाहिए, जो हमारे लिए अत्यंत कल्याणकारी हैं। उसमें उन्होंने पहला विग्रह बताया गंगा। गंगा एक साक्षात प्रत्यक्ष विग्रह है जो हमारे को हमारे दृष्टिपथ में है, जिनका हम स्पर्श कर सकते हैं, आचमन कर सकते हैं। दूसरा उन्होंने कहा गोवर्धन। गोवर्धन जो है वह साक्षात वही गोवर्धन है जिनको भगवान कृष्ण ने अपनी उंगली में उठाया था। वह गोवर्धन हमारे सामने साक्षात उसी स्वरूप में विराजमान है। और तीसरा उन्होंने बताया कि श्रीमद् भागवत महापुराण, श्रीमद् भागवत महापुराण साक्षात कृष्ण भगवान का विग्रह है। कृष्ण भगवान के विग्रह के रूप में श्रीमद् भागवत पुराण की स्थापना है। तो इसलिए भागवत का स्पर्श, भागवत का दर्शन हमारे लिए कल्याणकारी है। और ऐसे ही गो सेवा भी एक ऐसा प्रकल्प है, गो सेवा साक्षात कल्याण करने वाला कार्य है।
और एक भगवान जगन्नाथ, भगवान जगन्नाथ जो कलयुग के पंच प्रत्यक्ष देवताओं में, प्रत्यक्ष देव विग्रहों में भगवान जगन्नाथ के लिए पूज्य स्वामी डोंगरे जी महाराज ने कहा कि भगवान जगन्नाथ जी कलयुग में ऐसे प्रत्यक्ष विग्रह हैं, प्रत्यक्ष देवता हैं, जिनके दर्शन से, जिनके आ, मतलब स्पर्श से, जिनके पुरी में आकर के जिनके दर्शन करने से अत्यंत कल्याण होता है। ये एक बहुत प्रसिद्ध कथावाचक जो कि बड़े ही पूज्य हैं, कथा परंपरा में जिनकी बड़ी प्रतिष्ठा है, पूज्य डोंगरे जी महाराज ने कहा था कि पांच देव विग्रहों में भगवान जगन्नाथ जी के विग्रह की उन्होंने उपस्थापना की। जैसा कि आचार्य रामराज जी ने बताया कि रथांग के रूप में रस्सी का स्पर्श करना, मैं तो इसमें ये कहना चाहूँगा क्योंकि दो लाख से अधिक लोग जब वहाँ उपस्थित हैं तो सभी लोग शायद रस्सी का स्पर्श न कर पाएँ।
ना कर पाए। हम्म।
कोई बात नहीं, कहीं भी हैं आप, वहाँ पूरी की धरती पर आप विराजमान हैं, तो निश्चित रूप से क्योंकि जनसंपर्क में वहाँ ऐसी स्थिति नहीं है, इतना स्पेस नहीं है कि कोई व्यक्ति दूसरे से अस्पृष्ट रह सके, कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है जो दूसरे से अछूता होकर के रह सके। तो पूरे जितने लोग भी दो ढाई लाख लोग भक्त वहाँ पर उपस्थित हैं, वो सब श्रद्धालु वहाँ उपस्थित हैं, सबका एक दूसरे से स्पर्श रहता है। तो परंपरा हम यह मान के चलें कि हम भगवान के स्पर्श के, हमें भगवान का स्पर्श वहाँ प्राप्त होता है। यदि हम रस्सी का स्पर्श ना कर, ना भी कर पाएँ, क्योंकि रस्सी की तो एक सीमा है, सब हम रस्सी का स्पर्श ना भी कर पाएँ तो हम आपस में एक दूसरे से जुड़े होने के कारण हम ऐसा मानते हैं कि हम भगवान का स्पर्श कर रहे हैं। और भगवान के, क्योंकि धूल का भगवान का जो रथ चल रहा है और उसका ये वो पूरी धरती ही, धरती का पूरा कण कण दिव्यता से परिपूर्ण है। भगवान जगन्नाथ की पुरी का जो संपूर्ण धाम है उसके परिक्षेत्र में आप कहीं भी उपस्थित हो जाएं, निश्चित रूप से आपका कल्याण होना है। ये रथ का स्पर्श जिस भूतल पर है उस पर, या पूरी पुरी की जो धरती है जहाँ भी आपकी उपस्थिति होगी, निश्चित रूप से आपका कल्याण होगा। एक प्रसंग इसमें मैं और बताना चाहता हूँ कि भगवान जगन्नाथ जी जहाँ अभी विराजते हैं वह स्थान है नीलाचल। नीलाचल पर वो विराजते हैं। उनका जो विग्रह है, जो श्री मंदिर है, श्री नील नीलगिरी नीलाचल, ये उसके उपनाम हैं। वहाँ से जो यात्रा होती है गुंडीचा मंदिर तक, जो यह सात दिनों तक भगवान का वहाँ निवास होता है, तो कहते हैं कि यह जो गुंडीचा मंदिर की उनकी यात्रा है वह वृंदावन की यात्रा है। वृंदावन के भावना से भगवान की वहाँ यात्रा होती है, इसीलिए गुंडीचा मंदिर के परिक्षेत्र को सुंदराचल कहते हैं। तो भगवान नीलाचल से सुंदराचल की ओर जाते हैं। नीचल नीलाचल से सुंदराचल जा कर के वहाँ भगवान जो है वो वृंदावन की अनुभूति करते हैं, वृंदावन की भावना से वहाँ उपस्थित होते हैं, क्योंकि मौसी का घर माँ के घर की ही तरह होता है, इस तरह की भावना से उसमें वृंदावन की अनुभूति के लिए भगवान जगन्नाथ जी सुभद्रा सहित बलदेव के सहित वहाँ जा कर के भगवान का वो वृंदावन का दर्शन करने का अनुभव करते हैं। और पुनः फिर वो अपने पुरी धाम में, पुरी के श्री मंदिर में आकर के उपस्थित होते हैं। तो यह जो संपूर्ण रथ यात्रा का महोत्सव है, इस रथ यात्रा में मैं सभी सज्जनों से, सभी श्रद्धालुओं से, न केवल भारत के अपितु संपूर्ण दुनिया में जो लोग भी हिंदू परंपरा के प्रति, हिंदू संस्कृति के प्रति श्रद्धा रखते हैं, उनको मैं यह कहना चाहूँगा कि भगवान जगन्नाथ की यह जो रात रथ यात्रा है, रथ यात्रा महोत्सव है, इससे एक संकेत ग्रहण करें, इससे एक प्रतीक ग्रहण करें कि हमें भगवान परमात्मा स्वयं भक्तों के समीप आ सकते हैं। इसका मतलब है भगवान से बड़ा तो कोई नहीं है, लेकिन फिर भी भगवान अपने भक्तों के पास आते हैं। तो हमारे अंदर भी इस तरह का भाव आना चाहिए कि हम कितने भी बड़े हों, लेकिन हमें जनता के समक्ष होना चाहिए, हमें जनता के बीच होना चाहिए। जनता का कल्याण करने के लिए हमें जो सामर्थ्य है उसका हमें प्रयोग करके जन सामान्य के समक्ष उपस्थित होना चाहिए। यह एक शिक्षाप्रद प्रसंग है भगवान जगन्नाथ रथ यात्रा के प्रसंग में।
बिल्कुल।
और भी रथ यात्रा के बहुत सारे संकेतक ग्रह हैं, बहुत सारे प्रतीकात्मक प्रसंग हैं। हमें इस महोत्सव के माध्यम से अपने जीवन में अपनाना चाहिए और भगवान रथ भगवान जगन्नाथ की इस रथ यात्रा के प्रसंग को हम आत्मसात करें और लोगों में भगवान के प्रति श्रद्धा उत्पादित करें। यही इस यात्रा महोत्सव का परम लक्ष्य होना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल। तो सिर्फ एक ये धार्मिक उत्सव नहीं, अपने आप में एक बड़ा सांस्कृतिक उत्सव है, एक सामाजिक उत्सव है और तमाम अलग अलग पहलू, तमाम अलग अलग संदेश, अलग अलग प्रसंगों के जरिए भी इस रथ यात्रा में निकलते दिखाई देते हैं। और आपको बता दें टेक्नोलॉजी कैसे जुड़ गई है इस रथ यात्रा से। एआई बेस्ड जो सीसीटीवी कैमरा है वो लगाए गए हैं पूरी निगरानी के लिए। आर्ट की, जैसा हमने आपको बताया, लाखों की संख्या में देश विदेश से श्रद्धालु आते हैं और जो तस्वीरें आप देख रहे हैं उसमें आप देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंचे हुए हैं पुरी में। तमाम जो वॉलंटियर्स हैं वो पूरा रास्ता क्लियर करके रखते हैं। कोई इमरजेंसी अगर हो तो इस रास्ते का इस्तेमाल किया जा सकता है। ट्रैफिक कंट्रोल के लिए भी जो एआई का इस्तेमाल है वो किया जा रहा है। सीसीटीवी कवरेज के लिए भी एआई का इस्तेमाल हो रहा है। तो टेक्नोलॉजी भी इस बार रथ यात्रा में हमें पुरी में मिलती घुलती दिखाई दे रही है। प्रोफेसर रामराज जी, जो मैं सहयोग की बात जिससे मैंने शुरुआत की थी, मैं थोड़ा और समझूंगी। कहा यह जा रहा है कि 1971 के बाद तिरपन साल बाद ऐसा हो रहा है कि दो दिन रथ यात्रा का आयोजन होगा, वरना एक ही दिन में सारा जो आयोजन था वो पूरा होता था। तो दो दिन कैसे कैसे कार्यक्रम होगा?
असल में यह जो स्थिति है वह तिथियों के ह्रास वृद्धि के कारण होती है, क्योंकि उसमें शास्त्र का एक नियम है कि ह्रास और वृद्धि के कारण तिथियों में क्षय और वृद्धि की संज्ञा हो जाती है।
अच्छा।
खर्व, दर्प, हिंसा तीन प्रकार के तिथियों का स्वरूप ज्योतिष शास्त्र स्थापित करता है। तो ऐसी स्थिति यहाँ बन रही है कि द्वितीया का संयोग आज भी मिल रहा है और वह संयोग कल भी मिल रहा है। तो ऐसी स्थिति होने के कारण जब आषाढ़ शुक्ल द्वितीया में यह रथ यात्रा महोत्सव आयोजित होता है तो इसलिए वह अंश कल तक चले जाने के कारण यह जो है दो दिवसों में या दोनों स्वरूपों में देखने को मिलेगा। हालांकि पुष्य को नक्षत्र की व्याप्ति में कहा कि नक्षत्र जो है वो अहोरात्र तक है। अहोरात्र मतलब 24 घंटा पर्यंत, चतुर्विंशति होरा पर्यंत। तो अहोरात्र तक पुष्य नक्षत्र है, इसलिए द्वितीया और पुष्य का जो संयोग है वह तो आज चल रहा है, लेकिन कल की स्थिति में यह है कि पुष्य उससे पहले समाप्त हो जा रही है और जो तिथि है वो तिथि आगे बढ़ जा रही है। तो एक वचन वहाँ पर स्कंद पुराण में ये भी होता है कि रिक्षा भावे तिथौ गेया, कि रिक्ष का अगर अभाव, रिक्ष माने नक्षत्र, यदि नक्षत्र का अभाव हो और तिथि अगर व्याप्त हो तो उस व्यापिनी तिथि में भी उस महोत्सव का आयोजन किया जा सकता है। तो तदव्यापिनी तिथि में वह काल मिलने के कारण वह महोत्सव कल के रूप में भी परिवर्तित हो रहा है, लेकिन आज रिक्ष और तिथि का संयोग है, कल तिथि का संयोग है। तो इस प्रकार से ये दोनों भेद होते हैं। इन दोनों भेदों के कारण ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है और इस स्थिति का लोग आनंद लेते हैं, क्योंकि अधिक से अधिक हमें महोत्सव का जो आनंद है उस आनंद को प्राप्त करना है, उसको लेना है। तो उसके क्षण जितने उपलब्ध हों, क्योंकि ये मानव जीवन विविधताओं से भरा हुआ है। तो हम ये नहीं कह सकते कि आ, एक जो क्षण व्याप्त है उसी क्षण में सभी लोगों के पास समय हो जाएगा और सभी लोग जो है उसको वहाँ पर उस आनंद का अनुभव कर सकेंगे। तो सनातन धर्म में यह व्यवस्था है कि हम समस्त प्राणी को उससे जोड़ सके। तो ठीक है भाई, अभी समय नहीं है तो चलो कुछ कालांतर में भी आपको यह समय, यह विकल्प की व्यवस्था होती है। और इस विकल्प की व्यवस्था में सबको आनंद लेने का, सबको पर्व मनाने का और सबको पुण्य प्राप्त करने का यह अवसर वैदिक संस्कृति में प्रदान किया जाता है, जो पुराणों के माध्यम से जो किसी भी उत्सव या यात्रा या व्रत या त्योहार उसको संपन्न करने के लिए जो मूल सूत्र दिया रहता है, धर्मशास्त्रों में जो वचन प्रतिपादित किए गए हैं, उन सारे वचनों के आधार पर इन व्रतों का, यात्राओं का या प्रक्रियाओं का निर्धारण होता है। तो उसी के तहत ये चीजें देखने को मिलती हैं। और यह दुर्लभ जो संजोग बना, क्योंकि नक्षत्र और तिथि की युति बराबर नहीं हुआ करती है, इसलिए कभी यह भगवान श्री कृष्ण के जन्माष्टमी के समय भी देखा जाता है। कहते हैं कि भाई यह तिथि है और ये नक्षत्र आज नहीं कल आ रही है या एक दिन पहले समाप्त हो रही है, तो ऐसी स्थितियां बनती हैं। तो इन स्थितियों में जो हमारे आचार्यगण यथा निर्देश देते हैं उसके अनुसार यह महोत्सव पौराणिक और वैदिक प्रक्रियाओं के आधार पर संपादित होता है और संचालित होता है और इसका आनंद जन जन को प्राप्त होता है और पुण्य की प्राप्ति होती है। क्योंकि अवसरों में क्या है, पुण्य का अवसर होता है।
जी
सभी समय सभी अवसर नहीं होते हैं। ये हमारा पूरा ब्रह्मांड ग्रहों के अधीन है, तो ग्रहों में कुछ ऐसे सुयोग समय समय पर उपस्थित होते हैं जिन अवसर पर हम जो व्रत या उत्सव या पर्व या तिथि या पूजन का आयोजन करते हैं तो वह विशिष्ट विशिष्टता को प्रदान करता है, उसका एक वैशिष्ट्य होता है।
बिल्कुल।
इसलिए यह आनंद का अवसर है और यह अत्यंत ही आ, मतलब एक मनोरम दृश्य का आ, एक मतलब आनंददायक उदाहरण है और व्यक्ति का सौभाग्य है जो रथ यात्रा में भाग लेता है या रथ यात्रा का दर्शन करता है, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से उसके जीवन का अवश्यमेव कल्याण होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
Prof Ram Raj Upadhyaya जी, Prof. Shiv Shankar Mishra जी, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस विशेष पेशकश में शामिल होने के लिए। तो जैसा हमें प्रोफेसर साहब बता भी रहे थे कि रथ यात्रा न केवल धार्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है बल्कि सांस्कृतिक और सामाजिक दृष्टिकोण से भी ये काफ़ी अहम मानी जाती है। रथ यात्रा के दौरान पूरे शहर में मेले का माहौल होता है, संगीत, नृत्य और अलग-अलग तरह के सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन होता है, जिस, जिससे जो इसे और इस आयोजन को और ज़्यादा रंगों से भर देते हैं, इस उत्सव को और भी विशेष बना देते हैं। ट्रस्ट और प्रशासन की ओर से लाइव कवरेज के इंतजाम भी किए गए हैं। बड़े सौभाग्य की बात है अगर आप खुद जगन्नाथपुरी पहुंचते हैं, रथ यात्रा में शामिल होते हैं, ऐसी मान्यता है। लेकिन जो लोग पुरी नहीं जा पाए हैं वो घर पे रहकर भी जो लाइव कवरेज है उसके जरिए रथ यात्रा को देख सकते हैं, इसके दर्शन कर सकते हैं। विशेष पेशकश में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।